हेलो दोस्तों इस वीडियो को देखने से पहले हमारे यूटूब चैनल रूबरू बिहार को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारा लेटेश्ट वीडियो मिले आपको सबसे पहले दीपक ठाकुर के भारे में आप सब तो जानते ही होंगे अरे भाई जानते ही होंगे जानियेगा कैसे नहीं सबसे पहले तो यह अपने बिहार के मुझफरपुर से हैं उसके बाद बॉलिवोड में जाने माने सिंगर और आज कल चल लहे बिग बॉस सीजन बारा के आपको दीपक ठाकुर के हर उन बातों से सरोकार कराने जा रहा है जो शायद आप पूरी तरह के से नहीं जानते होंगे तो चलिए दोस्तो, सबसे पहले बताते हैं कि ये दीपक ठाकुर कौन है दोस्तो दीपक ठाकुर एक जाने माने सिंगर है, यूट्यूबर है और इनको पहला ब्रेक दिया अनुराग कश्यप ने अपनी जानी मानी गैंक्स ओफ वासेपूर के पहले पार्ट में जो 2012 में रिलीज हुई थी गैंक्स ओफ वासेपूर तुलगबग हम सभी ने देखा है वो खास गाना, हमनी के छोड़ी के वाला गाना जी हाँ, उसी गाने से पहला ब्रेक मिला था इस बिहारी शिंगर को इसके बाद इस नए आवाज की तारीफे हुई और फिर क्या था हर जगह या नाम चाने लगा और दीपक को और भी मुवीद से बुलावा आने लगा तो या तो था एक हाईलाइट दीपक ठाकुर के बारे में आईए अब जानते हैं दीपक का प्रारंबिक जीवन दीपक का जनम 24 मार्च 1994 को हुआ और प्यार से लोग इनहें कनहिया भी पुकारते हैं बच्पन से ही गाने में माहिर दीपक हमेशा गुनगुनाते रहते थे इनके इस जजबे को देखते हुए इनका परिवार अपने अथर गाउं से मुझफर पुर चला आया यहीं दीपक छोटे मोटे पाटियों के साथ साथ जागरन, शादियों वगहरा हमें गाने लगे वैशे दीपक का यूट्यूब पे भी अपना एक चैनल है दीपक ठाकूर के नाम से जहां आपको हिंदी, पंजावी और भुझपूरी गाने मिल जाएंगे जो दीपक ने अपने स्टाइल में गाया है दीपक ने अपनी प्रारंबिक सिक्षा आक्सपोर्ड पब्लिक स्कूल मुझफरपूर और प्रिस्टीन चिल्डरंस हाई स्कूल मुझफरपूर से पूरी की दीपक ने इसके बाद मुझफरपूर के प्रशिद्ध ललीत नारायन मिस्रा कॉलेज ओफ बिजनस मैनेजमेंट मुझफरपूर में BBA, Bachelor of Business Administration किया और फिर पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए MBA में एड्मिशन भी लिया जिसे उन्होंने बाद में छोड़ दिया सुरू सुरू में दीपक छोटे मोटे पार्टी फंक्शन्स में गाते थे लेकिन साल 2012 उनके लिए सबसे जबर्दस्त रहा जब प्रशिद म्यूजिक डिरेक्टर इसनेहा खानवलकर ने उन्हें चुना और गैंक्स ओफ वसेपूर के पहले पार्ट हमनी के छोड़ी के शौंग को गाने का मोका दिया इसके बाद उन्होंने अनुराक कस्यप के फिल्मों में अपनी बहतरीन आवाज दी वसेपूर के दूसरी सीरीज में फ्रस्टियाओ नहीं मुरा उसके बाद मुक्यबाज में अधूरा में जैसे गानों में इन्होंने अपनी आवाज दी दीपक ठाकूर 2018 के बिग बॉस सीजन 12 में शामिल हैं और इस सो में उनकी जोडिदार हैं पटना की उनकी फैन उर्वशी वानी दीपक ठाकूर की लव लाइफ की अगर बात भी जाए तो चर्चा यह है कि सो में उनकी जोडिदार जो उनकी फैन भी है वहीं उनकी गर्ल फ्रेंड है दीपक को गाने के शाथ साथ लिखने और पढ़ने का भी सोख है और इन्हें जानवरों से काफी लगाओ भी है दीपक ने अपनी सुरुआत स्ट्रगल से की है और उन्होंने एक छोटे से प्लेटफॉर्म से अपनी पहचान बनानी सुरू करी जो वाकई में काविले तारीफ है तो दोस्तो आज बिहारी निउस के बिहारी पहचान है हमारे मुझफरपुर बिहार के लाजवाब और शानदार सिंगर दीपक ठाकुर दोस्तो उम्मिद है कि आपको इनकी कहानी पसंद आई हो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो जरूर शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल रूबरू बिहार को सब्सक्राइब करें और बिहार के निश्पक्ष एम ताज़ा खबरों के लिए हमारे वेबसाइट बिहारी.news को विजिट करें शुक्रिया